नमस्कार, हनुमानगढ़ राजस्थान से मैं आनंद जैन आपका ShreeDevi Classes यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूँ। हमारी class twelfth senior secondary physics भौतिकी की प्लेलिस्ट में आज जानते हैं मैग्नेटिक फोर्स लाइंस के बारे में और समझते हैं क्या है Flux की कंसेप्ट और Flux से Flux density का क्या रिलेशन है और जानेंगे अलग अलग मीडियम में magnetic permeability, चुंबकीय पारगम्यता के मान अलग होने से Flux घनत्व के मानों में क्या परिवर्तन होता है और जानेंगे Oersted के प्रयोग के बारे में और समझेंगे विद्युत धारा से चुंबकीय प्रभाव कैसे बनते हैं और इन चुंबकीय क्षेत्रों की दिशा निकालने के लिए मैक्सवेल के सीधे हाथ का अंगूठा नियम और कॉर्कस्क्रू नियम क्या है। शुरू करते हैं विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव। ये टुकड़ा लोहे का एक अयस्क आयरन और F E three O four है और इसमें प्राकृतिक रूप से लोहे के छोटे-छोटे टुकड़ों को अपनी ओर आकर्षित करने का गुण होता है। ये लोह अयस्क F E three O four सबसे पहले यूनान के पास इस मैग्नीशिया नामक प्रांत में मिला। इसी कारण इस अयस्क को मैग्नेटाइट नाम दिया गया और मैग्नेटाइट स्टोन के गुणों को मैग्नेटिज्म, चुंबकत्व कहा गया। और बहुत पहले चीनी लोगों ने पाया कि ये मैग्नेटाइट स्टोन है, उसको अगर हम स्वतंत्र रूप से निलंबित कर देते हैं तो ये पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र में लगभग ज्यामितीय उत्तर दक्षिण दिशा के साथ अनुदिश हो जाता है। पृथ्वी की सतह पे चुंबकीय क्षेत्र को समझाने के लिए वैज्ञानिक गिलबर्ट ने बताया कि पृथ्वी स्वयं एक विशाल छड़ चुंबक की भांति व्यवहार करती है। पृथ्वी के क्रोड के अंदर पिघला हुआ आवेशित रूप से धात्विक द्रव पदार्थ होता है और जब पृथ्वी अपने अक्ष के परिचक्रण गति करती है तो इस चक्रण से उस आवेशित द्रव में धाराएँ उत्पन्न हो जाती हैं और वो धाराएँ पृथ्वी को एक छड़ चुंबक की जैसे व्यवहार कराते हुए इसकी भौगोलिक उत्तर दिशा में एक चुंबकीय दक्षिण ध्रुव पैदा कर देती है और भौगोलिक दक्षिण दिशा में एक चुंबकीय उत्तर ध्रुव की प्रकृति पैदा कर देती है, जो सतह पे भौगोलिक दक्षिण से उत्तर की दिशा की तरफ कार्यरत एक चुंबकीय क्षेत्र बना देती है। और इसी चुंबकीय क्षेत्र में कोई छड़ चुंबक को अगर हम परीक्षण के लिए निलंबित करेंगे तो उसकी अक्षीय दिशा इस चुंबकीय क्षेत्र के परि दक्षिण से उत्तर की ओर अनुदिश हो जाती है। जब एक लंबी छड़ चुंबक को उसकी ऊर्ध्वाधर अक्ष के सापेक्ष स्वतंत्र रूप से निलंबित किया जाता है तो ये लगभग भौगोलिक दक्षिण से उत्तर की दिशा के साथ अनुदिश हो जाती है। इस तरह से स्वतंत्रता पूर्वक निलंबित छड़ का जो सिरा भौगोलिक उत्तर दिशा में होता है उसे हम चुंबकीय उत्तरी ध्रुव कहते हैं और जो भौगोलिक दक्षिण दिशा में चुंबक का सिरा होता है उसे चुंबकीय दक्षिण ध्रुव कहा जाता है। प्रायोगिक कार्यों के दौरान किसी स्थान पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की दिशा ज्ञात करने के लिए हम एक छोटी दिक् सुई कंपास नीडल का इस्तेमाल करते हैं, जो एक ऊर्ध्वाधर अक्ष पे क्षितिज तल में स्वतंत्रता पूर्वक घूमने वाली एक हल्के वजन की लेकिन शक्तिशाली छड़ चुंबक स्वरूप होती है, जिसके उत्तरी ध्रुव पे हम काला या लाल रंग बनाया हुआ होता है और चुंबकीय क्षेत्र में जब इस दिक्सुई की अक्ष चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में अनुदिश होती है तो हमें कार्यरत चुंबकीय क्षेत्र की दिशा प्राप्त हो जाती है। चुंबकीय क्षेत्र को समझने का एक सहज तरीका चुंबकीय बल रेखाओं को समझना है। चुंबकीय बल रेखाओं की अवधारणा को माइकल फैराडे द्वारा दिया गया था और ये एक काल्पनिक अवधारणा है। वस्तुतः किसी भी ज्यामितीय स्थितियों पे इस तरह की बल रेखाओं का भौतिक अस्तित्व नहीं होता है। ये जो बल रेखाओं की काल्पनिक अवधारणा है वो एक चित्र बनाकर हमें चुंबकीय क्षेत्र के घटनाक्रमों को समझने के लिए एक दृश्य प्रभाव पैदा करती है, जिससे हमें समझना और समझाना आसान हो जाता है। वस्तुतः ये चुंबकीय बल रेखा चुंबकीय क्षेत्र में रखे हुए एकल उत्तरी ध्रुव पर लगने वाले बल की दिशा बताती है। असल में अकेला उत्तरी ध्रुव संभव नहीं है, नॉर्थ और साउथ हमेशा जोड़े में रहते हैं, लेकिन अगर एक चुंबक काफी लंबी हो और उत्तरी ध्रुव से दक्षिण ध्रुव काफी दूर हो तो हम केवल उत्तरी ध्रुव पर चुंबकीय क्षेत्र के बल की दिशा से चुंबकीय बल रेखाओं को बना सकते हैं। व्यवहार में हम एक दिक्सुई की मदद से दिक्सुई का उत्तरी ध्रुव जिस दिशा में रहता है उस दिशा को अंकित करते हुए इस तरह से किसी भी स्रोत के चुंबकीय क्षेत्र को चित्रित कर सकते हैं। ये चुंबकीय बल रेखाएं जैसा कि यहाँ चित्र में दिख रहा है, नॉर्थ पोल से बाहर निकलती हुई साउथ पोल में अंदर घुसती है और एक चुंबक के अंदर ये साउथ से नॉर्थ अपना रास्ता जब पूरा कर लेती है तो वो एक निरंतर बंद वक्र का रूप धारण कर लेती हैं। तो चुंबकीय बल रेखाएं सदैव एक बंद वक्र के रूप में होती हैं। अगर हम एक छड़ चुंबक के चुंबकीय प्रभाव को देखें तो उसकी चुंबकीय बल रेखाएं उत्तरी ध्रुव से चित्रानुसार बाहर निकलती है और चुंबक के बाहर उत्तरी ध्रुव से दक्षिणी ध्रुव की तरफ चलती हुई चुंबक के अंदर दक्षिण ध्रुव में प्रवेश करती है और प्रवेश पश्चात दक्षिण से उत्तरी ध्रुव तक अपना बंद पथ पूरा करती है। चुंबकीय बल रेखाओं के बंद पाश बनाने का कारण चुंबकीय ध्रुव उत्तरी ध्रुव नॉर्थ पोल और दक्षिण ध्रुव साउथ पोल का हमेशा जोड़े में मौजूद रहना है और ऐसी स्थितियों में एन से निकली हुई बल रेखाएं बाहर एस पोल में घुसकर अंदर ही अंदर एस से एन अपना रास्ता बंद पाश का बना लेती हैं। चुंबकीय बल रेखाएं जहां बंद पाश बनाती है उसके विरोधाभास में विद्युत बल रेखाएं कभी भी बंद नहीं होती हैं और इसका कारण है विपरीत विद्युत ध्रुवता। धनावेश और ऋणावेश कभी भी एक साथ नहीं रहते हैं, इसलिए विद्युत बल रेखाएं कभी भी बंद पाश नहीं बनाती हैं। बल रेखाओं की मदद से किसी भी क्षेत्र में चुंबकीय क्षेत्र की उपस्थिति को बहुत बेहतर तरीके से समझा जा सकता है। बल रेखाओं पर जो स्पर्शजा हम खींचते हैं वो उस स्थान पे चुंबकीय क्षेत्र की कार्यरत दिशा बताता है। तो अलग-अलग स्थानों पर ये जो शान स्पर्शजाएं बनाई गई हैं, ये स्पर्श रेखा उस स्थान पर परिणामी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा जो इस चुंबक के चुंबकीय क्षेत्र में बन रही है उसे बताती है। और किसी क्षेत्र में बल रेखाओं का घनत्व एकांक लंब क्षेत्रफल से निकलने वाली बल रेखाओं की संख्या, जिन्हें हम चुंबकीय Flux भी कहते हैं, वो मात्रा या Flux का घनत्व चुंबकीय क्षेत्र की ताकत को बताता है। यहाँ इस छड़ चुंबक के नजदीक चुंबकीय बल रेखाएं सघन है, Flux का घनत्व अधिक है, इसलिए यहाँ चुंबकीय क्षेत्र मजबूत है। और दूर जाने पे जब बल रेखाएं छितरा जा रही है, बल रेखाओं का घनत्व कम हो जाता है, तो हम कहते हैं चुंबकीय क्षेत्र की ताकत भी चुंबक से दूर जाने पर कम हो रही है। चुंबकीय बल रेखाओं का ये जो गुण है वो विद्युत बल रेखाएं भी रखती हैं और ये परीक्षा की दृष्टि से एक महत्वपूर्ण विषय वस्तु है, जो कहती है कि दो बल रेखाएं चाहे चुंबकीय हो या विद्युत बल रेखाएं, भले ही वो समांतर न हो, फिर भी वो एक दूसरे को कभी काटती नहीं है। दो बल रेखाओं का एक दूसरे को नहीं काटने का मुख्य कारण इस कटान बिंदु से समझा जा सकता है। बल रेखाओं पे खींची गई स्पर्शज्या चुंबकीय क्षेत्र की दिशा बताती है और कटान बिंदु पे दो स्पर्शज्याएं दो चुंबकीय क्षेत्र की दिशाएं दो मान बताती है। एक ही स्थान पर एक ही समय चुंबकीय क्षेत्र के दो मान नहीं हो सकते, इसीलिए दो बल रेखाएं एक दूसरे को कभी काटती नहीं है। हालांकि चुंबकीय क्षेत्र को चित्र के रूप में निरूपित करने वाली ये बल रेखाएं काल्पनिक है, इनका भौतिक अस्तित्व नहीं है, लेकिन चुंबकीय क्षेत्र से संबंधित संख्यात्मक गणना करने के लिए इन काल्पनिक बल रेखाओं को भी गिना जाता है और बल रेखाओं की इस गिनती को चुंबकीय Flux, जिसे फाई से डिनोट करते हैं, कहा जाता है। चुंबकीय बल रेखाओं की गिनती या चुंबकीय Flux को सीजीएस यूनिट सिस्टम में मैक्सवेल में पढ़ा जाता है और एमकेएस यूनिट वेबर है और एक एमकेएस यूनिट एक वेबर दस की घात आठ सीजीएस यूनिट मैक्सवेल के बराबर है। एक वेबर दस की घात आठ मैक्सवेल Flux के बराबर होता है। चुंबकीय Flux घनत्व, जिसे चुंबकीय प्रेरण भी कहते हैं और कैपिटल बी से इंगित करते हैं, वो चुंबकीय क्षेत्र को समझाने वाली सबसे महत्वपूर्ण भौतिक राशि है। परिभाषा के अनुसार जब चुंबकीय क्षेत्र को बल रेखाओं से निरूपित करते हैं और बल रेखाओं का संख्यात्मक मान Flux कहलाता है, तो एकांक अभिलंब क्षेत्रफल से निकलने वाली चुंबकीय Flux की मात्रा को चुंबकीय क्षेत्र की ताकत या चुंबकीय Flux घनत्व कहते हैं। इसे चुंबकीय प्रेरण भी हम बता सकते हैं और कैपिटल बी से इंगित करते हैं। एमकेएस मापन पद्धति में चुंबकीय Flux घनत्व का इकाई को Flux को वेबर में और क्षेत्रफल को मीटर स्क्वायर में नापने पर वेबर पर मीटर स्क्वायर कहा जाता है। इसे संक्षिप्त रूप से हम टेस्ला भी कह सकते हैं। एक टेस्ला और एक वेबर पर मीटर स्क्वायर परस्पर बराबर हैं और दोनों एमकेएस यूनिट है, लेकिन SI unit, system international unit चुंबकीय प्रेरण की टेस्ला है। सीजीएस मापन पद्धति में चुंबकीय Flux घनत्व को जब Flux को मैक्सवेल में और क्षेत्रफल को सेंटीमीटर स्क्वायर में पढ़ते हैं तो Flux घनत्व मैक्सवेल पर सेंटीमीटर को गॉस कहा जाता है और एक सीजीएस Flux घनत्व गॉस में और एमकेएस Flux घनत्व टेस्ला में अगर पढ़ा जाए तो एक टेस्ला दस हजार गॉस के बराबर होता है। यदि यहाँ इस चित्र में ये पूरा संपूर्ण एक आठ क्षेत्रफल इन बल रेखाओं के अभिलंब अपना तल रखता है और इस तल से गुजरने वाला कुल Flux वेबर में फाई हो तो एकांक अभिलंब क्षेत्रफल से निकलने वाला Flux Flux घनत्व कहलाएगा और Flux फाई और अभिलंब क्षेत्रफल ए का अनुपात चुंबकीय प्रेरण बी है। यदि ए अभिलंब प्रस्थल से निकलने वाला कुल Flux फाई हो तो Flux और अभिलंब क्षेत्रफल का अनुपात चुंबकीय प्रेरण बी इस सूत्र अनुसार हो जाता है। अगर ये अभिलंब क्षेत्रफल अपनी अभिलंब विन्यास से थीटा कोण मोड़ दिया जाता है तो इस मुड़ी हुई स्थिति में, जैसे इस काले चित्र में हमने इंकित किया है, इस क्षेत्रफल ए से गुजरने वाला Flux पहले की तुलना में कम हो जाएगा। लेकिन Flux घनत्व की गणना करने के लिए हमें इस घटे हुए Flux के साथ अभिलंब क्षेत्रफल इस ए का ये बल रेखाओं के अभिलंब आया हुआ पृष्ठ भाग लेना होगा। अगर हमने पृष्ठ क्षेत्रफल को अभिलंब स्थिति से थीटा विस्थापित किया है तो इसका अभिलंब क्षेत्रफल भाग A dash A cos theta के बराबर होगा और Flux और अभिलंब क्षेत्रफल का ये जो अनुपात है, घटा हुआ Flux वाई डैश और अभिलंब क्षेत्रफल भी घटा हुआ ए कोस थीटा, अगर अनुपातिक गणना की जाए तो क्योंकि Flux और अभिलंब क्षेत्रफल दोनों एक समान अनुपात से घटे हैं तो ये चुंबकीय प्रेरण Flux का प्रति एकांक अभिलंब क्षेत्रफल मान पूर्व भांति ही रहता है। हम कह सकते हैं कि बल रेखाओं का ये जो विन्यास है वो इस स्थिति में और दूसरी स्थिति में नहीं बदला है, तो चुंबकीय प्रेरण का मान पृष्ठ की चुंबकीय क्षेत्र के साथ क्या अभिविन्यास स्थिति है उस पर निर्भर नहीं करता है। वो दोनों स्थितियों में, चाहे क्षेत्रफल अभिलंब हो या किसी कोण पे हो, चुंबकीय प्रेरण का मान एक समान है। अगर किसी ज्यामितीय क्षेत्र में चुंबकीय प्रेरण हमें दिया हुआ है और किसी क्षेत्रफल की स्थिति और क्षेत्रफल भी हमें मालूम हो तो उस क्षेत्रफल से गुजरने वाली कुल बल रेखाओं की संख्या Flux की गणना की जा सकती है। हम कह सकते हैं कि किसी एक क्षेत्रफल से निकलने वाला Flux चुंबकीय प्रेरण और चुंबकीय प्रेरण के अभिलंब आए हुए पृष्ठ क्षेत्रफल के गुणा के बराबर है और इस गुणा को हम सदिश रूप में बी सदिश और क्षेत्रफल सदिश के अदिश गुणनफल से भी निरूपित कर सकते हैं। और हमें मालूम है दो सदिश का अदिश गुणनफल पहले सदिश का मान, चुंबकीय प्रेरण सदिश का मान और क्षेत्रफल का मान के साथ दोनों सदिशों के बीच में कोण के कोसाइन का गुणा के बराबर होता है। और एक क्षेत्रफल सदिश की दिशा सदैव तल के लंबवत होती है, तो यहाँ काली रेखा से दिखाए गए इस क्षेत्रफल के तल के लंबवत ये जो दिशा है जिसे हमने एन कैप, एन माने नॉर्मल अभिलंब और कैप माने एकांक सदिश, उस दिशा से शो किया है। तो यहाँ बल रेखाओं की दिशा में चुंबकीय प्रेरण है और क्षेत्रफल सदिश तल के अभिलंब दोनों के बीच में कोण थीटा, तो इस कोण का कोस थीटा यहाँ चुंबकीय Flux की गणना में बी और ए के गुणा के साथ आ जाएगा और हम बी वेक्टर और एरिया वेक्टर के अदिश गुणनफल से क्षेत्र से निकलता हुआ Flux निकाल सकते हैं। यदि कोई क्षेत्रफल तल, जैसे ये लाल रंग से दिखाया हुआ तल है, वो बल रेखाओं के समांतर अपना पृष्ठ रखता हो तो पृष्ठ के अभिलंब और बल रेखाओं के बीच में कोण थीटा 90 होने से कोस थीटा 0 होने से ऐसे किसी पृष्ठ से निकलने वाला Flux शून्य हो जाएगा। ये संख्यात्मक उदाहरण Flux घनत्व से Flux गणना को बहुत बेहतरीन तरीके से समझा देगा। एक तल के क्षेत्रफल को सदिश निरूपण में two iota plus three J metre square बताया हुआ है, जहां आई और जे क्रमशः एक्स अक्ष और वाई अक्ष के अनुदिश एकांक सदिश हैं। और इस क्षेत्रफल को हमने एक चुंबकीय प्रेरण जो कि दो आइटा प्लस पाँच के टेस्ला है उसमें रखा गया है। यहाँ आई और के क्रमशः एक्स अक्ष और जेड अक्ष के अनुदिश एकांक सदिश हैं। तो हमें इस क्षेत्र से निकलने वाले कुल Flux का मान ज्ञात करना है। हमें मालूम है किसी भी क्षेत्रफल पृष्ठ से निकलने वाला चुंबकीय Flux बी वेक्टर और एरिया वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट है या बी ए कॉस थीटा है। यहाँ बी वेक्टर की जगह एकांक सदिश में टू आइटा प्लस फाइव के और क्षेत्रफल सदिश की जगह एकांक सदिश के रूप में two iota plus three J जब हमने लिखा और गुणा किया तो दो से दो का गुणा चार आइटा डॉट आइटा, पाँच से दो का गुणा दस के डॉट आइटा, दो का तीन जे से गुणा छः I dot J और पाँच के का तीन जे से गुणा पाँच तिया पंद्रह के डॉट जे हमारा रूप आ गया है। यहाँ आई और आई दोनों एक ही दिशा के सदिश हैं, इनके बीच में कोण जीरो है, कोस जीरो एक होता है, दोनों सदिशों के मान एक एक है, तो ये डॉट प्रोडक्ट एकांक हो गया है और चार से गुणा करने पर ये चार इकाई आ गया है। वहीं बाकी तीनों सदिश गणनाओं में दो सदिश जो हमने लिए हैं वो परस्पर लंबवत हैं और ऐसी स्थिति में दोनों के बीच में कोण के और आई, आई और जे, के और जे में कोण नब्बे डिग्री होने पे, कोस नब्बे जीरो होने पे ये तीनों डॉट प्रोडक्ट गणनाएं शून्य हो जाएंगी और हमारा Flux चार इकाई वेबर हमें प्राप्त हो गया है, क्योंकि अदिश गुणनफल की परिणामी राशि Flux एक अदिश राशि है तो इस चार वेबर की कोई दिशा नहीं होगी। अलग अलग माध्यमों में चुंबकीय क्षेत्र का Flux किस तरह का व्यवहार रखता है उसे समझने के लिए हम पारगम्यता परमेबिलिटी की अवधारणा का इस्तेमाल करते हैं और इसके दो रूप हैं, निरपेक्ष पारगम्यता एब्सोल्यूट परमेबिलिटी और सापेक्षित पारगम्यता रिलेटिव परमेबिलिटी, जिसे हम क्रमशः म्यू और म्यू आर से इंकित करते हैं। चुंबकीय क्षेत्र को समझने के लिए दो भौतिक राशियों का ज़्यादा इस्तेमाल होता है। एक को हम चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं, जिसे एच से इंकित करते हैं और एम्पियर प्रति मीटर इकाई में नापते हैं। वस्तुतः ये एकांक चुंबकीय उत्तरी ध्रुव पर चुंबकीय क्षेत्र के कारण लगने वाले बल को मापता है। अगर हम एक वेबर का चुंबकीय ध्रुव कहीं रखें और उस पर जितना बल आए वही उस स्थान पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता होती है। और एक दूसरी भौतिक राशि जो चुंबकीय क्षेत्र को निरूपित करने में हम इस्तेमाल करते हैं उसे चुंबकीय Flux या चुंबकीय प्रेरण कहते हैं, जो एकांक अभिलंब क्षेत्रफल से निकलने वाली Flux की मात्रा को बताती है। और ये दोनों भौतिक राशियां समान दिशा के अनुपातिक सदिश हैं और इस अनुपातिक गणना को बराबर का समीकरण बनाने के लिए जिस स्थिरांक का हम इस्तेमाल करते हैं उसे माध्यम की निरपेक्ष पारगम्यता एब्सोल्यूट परमेबिलिटी ऑफ मीडियम कहते हैं। यहाँ किसी माध्यम की पारगम्यता को दो पारगम्यता म्यू नोट और म्यू आर के गुणा से इंकित करते हैं। यहाँ म्यू नोट हवा या निर्वात की चुंबकीय माध्यम की पारगम्यता है और इसका मान चार पाई गुणा दस की घात माइनस सात हेनरी पर मीटर या वेबर पर एम्पियर मीटर है। हवा या निर्वात की निरपेक्ष पारगम्यता का मान एक सार्वभौमिक यूनिवर्सल कांस्टेंट है, ये सभी गणनाओं में एक समान रखा जाता है। वहीं ये जो म्यू आर है इसे माध्यम की सापेक्षित पारगम्यता कहते हैं और म्यू आर सापेक्षित पारगम्यता एक विमा रहित संख्या मात्र है, जबकि माध्यम की निरपेक्ष पारगम्यता एब्सोल्यूट परमेबिलिटी और हवा की परमेबिलिटी ये दोनों हेनरी पर मीटर में नापे जाने वाली राशियां हैं।
किसी चुंबकीय माध्यम की चुंबकीय पारगम्यता वस्तुतः माध्यम की चुंबकीय चालकता का प्रतिनिधित्व करती है और ये ये दर्शाती है कि किसी माध्यम से चुंबकीय बल रेखाएँ या चुंबकीय Flux कितनी आसानी से आर पार जा सकते हैं। हम किसी अन्य माध्यम की निरपेक्ष पारगम्यता को हवा की पारगम्यता के सापेक्ष सापेक्षित पारगम्यता से प्रदर्शित करते हैं और सापेक्षित पारगम्यता माध्यम की निरपेक्ष पारगम्यता और हवा की पारगम्यता का अनुपात होता है, जो दर्शाता है कि हवा की तुलना में जो Flux बल रेखाओं का वितरण है वो किसी दूसरे माध्यम में कोई और घनत्व रख सकता है और अगर दूसरा माध्यम अधिक पारगम्यता रखता है तो बल रेखाओं का घनत्व भी एक ही समान विद्युत क्षेत्र तीव्रता होने पे बदल जाएगा। जो लोहा, निकल और कोबाल्ट या इनके कुछ मिश्र धातु होती हैं उन्हें हम लोह चुंबकीय पदार्थ कहते हैं और इन पदार्थों की सापेक्षित पारगम्यता या निरपेक्ष पारगम्यता का मान काफ़ी अधिक होता है और ऐसी स्थिति में Flux का घनत्व हवा की तुलना में इन लोह चुंबकीय पदार्थों में बहुत अधिक हो जाता है। विद्युत धारा और चुंबकत्व की शुरुआती समझ के दौरान ये समझा गया कि ये दोनों परस्पर स्वतंत्र और एक दूसरे से बिल्कुल विलगित कार्य क्षेत्र हैं। विद्युत धारा और चुंबकीय क्षेत्र का आपस में कोई संबंध नहीं है। लेकिन Oersted ने पहली बार वर्ष 1819 में ये खोजा कि एक गतिमान आवेश जो धारा का रूप है उसके चारों तरफ इस तरह से संकेंद्रीय वृत्तों में चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है। एक सीधे धारावाही चालक का अपने चारों तरफ ये जो संकेंद्रीय वृत्तों में चुंबकीय क्षेत्र बनता है, इसकी दिशा हम मैक्सवेल के दाएँ हाथ के अंगूठा नियम या cork screw नियम द्वारा प्राप्त कर सकते हैं। शुरुआती अध्ययन के दौरान Oersted ने पाया कि धारावाही चालक का ये चारों तरफ संकेंद्रीय वृत्तों में बनने वाला चुंबकीय क्षेत्र धारा के मान के समानुपाती अपनी ताकत रखता है। अधिक धारा का चुंबकीय क्षेत्र अधिक होगा और कम धारा का चुंबकीय क्षेत्र कमजोर होगा। वहीं ये चुंबकीय क्षेत्र चालक से दूरी के साथ दूर जाने पे कमजोर हो जाता है और चालक के नज़दीक की स्थितियों में अधिक ताकतवर रहता है। एक आवेश चाहे वो स्थिर हो या गतिमान हो, अपने चारों तरफ त्रिज्यीय विद्युत क्षेत्र बनाता है। धन आवेश का विद्युत क्षेत्र त्रिज्यीय बाहर की तरफ होता है और अगर आवेश एक स्थिर स्थिति में है तो वो केवल विद्युत क्षेत्र बनाएगा, उसके चारों तरफ किसी भी प्रकार का चुंबकीय क्षेत्र उत्पादित नहीं होगा। वहीं एक गतिशील आवेश न केवल त्रिज्यीय विद्युत क्षेत्र बनाएगा, वो अपनी गति की अक्ष के चारों तरफ संकेंद्रीय वृत्तों में चुंबकीय क्षेत्र को भी उत्पन्न करेगा। अगर ये आवेश नियत गति के बजाय परिवर्तनशील गति के साथ त्वरित या मंदित हो रहा है तो इसके चारों तरफ बनने वाला चुंबकीय क्षेत्र क्षेत्र और समय दोनों स्थितियों में लगातार बदलेगा और इस तरह का समय और स्थिति में परिवर्तन चुंबकीय क्षेत्र अपने सन्निकट एक विद्युत क्षेत्र बनाकर ऐसी स्थितियाँ पैदा कर सकता है कि सामूहिक रूप से ऐसे समय और मान में परिवर्तनशील विद्युत और चुंबकीय क्षेत्र एक दूसरे के लिए स्रोत का कार्य करते हुए एक दूसरे के उत्पादन का कार्य करेंगे और इन दोनों के साथ ऊर्जा विद्युत चुंबकीय क्षेत्रों के द्वारा एक स्थान से दूसरे स्थान तक गतिमान विकिरण के रूप में हो सकती है। तो हम कह सकते हैं कि एक परिवर्तनशील वेग से गतिमान आवेश विद्युत चुंबकीय तरंगों के स्रोत के रूप में भी कार्यरत रहेगा। वहीं एक धारावाही चालक आवेश रूप से उदासीन है तो वो अपने नज़दीक कहीं भी विद्युत क्षेत्र नहीं बनाएगा, क्योंकि विद्युत क्षेत्र की उत्पत्ति आवेश से होती है। लेकिन ये गतिमान आवेश स्वरूप जो विद्युत धारा है वो अपने चारों तरफ सकेंद्रीय वृत्तों में चुंबकीय क्षेत्र बनाएगी। तो हम कह सकते हैं कि एक स्थिर आवेश केवल विद्युत क्षेत्र बनाएगा, कोई चुंबकीय क्षेत्र नहीं बनाएगा, जबकि एक धारा केवल चुंबकीय क्षेत्र बनाएगी, कोई विद्युत क्षेत्र नहीं बनाएगी। वहीं ये गतिमान आवेश अपने चारों तरफ विद्युत क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र दोनों का निर्माण करेगा। Oersted ने ये तो ज्ञात कर लिया था कि एक धारावाही सीधे चालक से सकेंद्रीय वृत्तों में चुंबकीय क्षेत्र उसके चारों तरफ उत्पन्न होता है, लेकिन ये वृत्त घड़ी की दिशा में क्लॉकवाइज होंगे या घड़ी के विपरीत वर्तन होंगे, इसकी जानकारी हमें मैक्सवेल ने दी और उसके लिए हम मैक्सवेल के दो नियमों का इस्तेमाल कर सकते हैं। उनमें से एक दाहिने हाथ का नियम है। मैक्सवेल के दाहिने हाथ के नियम के अनुसार आपको धारावाही चालक को सीधे हाथ में इस तरह से पकड़ना है कि अंगूठा धारे की दिशा में रहे। तो सीधे हाथ की ये जो मुड़ी हुई अंगुलियां हैं, इन अंगुलियों का ये जो मुड़ान है वो चालक के चारों तरफ सकेंद्रीय वृत्तों में जो चुंबकीय क्षेत्र बनता है उसकी दिशा बताता है। यहाँ इस कागज तल के अभिलंब ऊपर की तरफ जाने वाली धारा के लिए अंगूठा जब ऊपर की तरफ है तो ये मुड़ी हुई अंगुलियां घड़ी की विपरीत दिशा में एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चारों तरफ बनने वाले चुंबकीय क्षेत्र की दिशा बताती है। और हमें अगर किसी स्थान विशेष पे चुंबकीय क्षेत्र की दिशा निकालनी है, जैसे इस चालक के बाईं तरफ यहाँ चुंबकीय क्षेत्र की दिशा बतानी है, तो वो इस स्पर्शज्या के अनुरूप शान एरो के अनुसार हो जाएगी। किसी धारावाही सीधे चालक के चारों तरफ सकेंद्रीय वृत्तों में बनने वाले चुंबकीय क्षेत्र की दिशा मैक्सवेल के अंगूठे नियम के अलावा दाएं हाथ के कॉर्कस्क्रू नियम से भी हम ज्ञात कर सकते हैं। मैक्सवेल के दाएं हाथ के कॉर्कस्क्रू नियम के अनुसार यदि किसी कॉर्क के भीतर स्क्रू को दाहिने हाथ से घुमाते हुए धारा के दिशा में अगर आगे बढ़ाएं तो स्क्रू की जो घूर्णन की दिशा है, अक्ष के चारों तरफ जो हम स्क्रू को घूर्णन कर रहे हैं, वो घूर्णन दिशा धारावाही चालक से बने हुए चुंबकीय क्षेत्र की दिशा बताएगी। यहाँ इस स्क्रीन तल के अभिलंब अंदर की तरफ अगर धारा हो तो एक कॉर्क को मानते हुए स्क्रू को अगर हमें अंदर की तरफ घुमाना है तो उसे घड़ी की दिशा में यहाँ चित्रानुसार घुमाना होगा और ये स्क्रू की घूर्णन दिशा ही इस धारावाही चालक की चारों तरफ चुंबकीय क्षेत्र की दिशा हो जाएगी क्लॉकवाइज। यहाँ एक सीधे धारावाही चालक के कारण चारों तरफ बनने वाले सकेंद्रीय वृत्त में चुंबकीय क्षेत्र की दिशा निकालने के लिए हम मैक्सवेल के सीधे हाथ का अंगूठा नियम इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसमें सीधे हाथ के अंगूठे को धारा की दिशा में रखें तो अंगूठे के चारों तरफ मुड़ी हुई अंगुलियां चुंबकीय क्षेत्र की दिशा बताती है। और हम इस काम के लिए सीधे हाथ का कॉर्क स्क्रू नियम भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसमें हमें एक कॉर्क में स्क्रू को धारा की दिशा में आगे बढ़ाने के लिए जिस दिशा में घूर्णन कराना होता है वो घूर्णन दिशा चुंबकीय क्षेत्र की दिशा बताती है। उपयोग की दृष्टि से ये दोनों नियम एक समान रिजल्ट्स देते हैं, लेकिन व्यवहार में सीधे हाथ का अंगूठा नियम अधिक सुविधाजनक प्रतीत होता है। अगले दो उदाहरण सीधे धारावाही चालक से बनने वाले चुंबकीय क्षेत्र की दिशा निकालने के जो हमारे मैक्सवेल के दाहिने हाथ के नियम हैं उनके बारे में हमारी समझ को परीक्षा उपयोगी बना देंगे। हमें इस प्रश्न में कहा गया है कि उत्तर दिशा की ओर प्रवाहित होने वाली एक क्षितिज धारा के चारों तरफ जो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है उनकी दिशाएं कैसी होगी ये बताइए। तो हमने यहाँ स्क्रीन पे ऊपर की तरफ उत्तर दिशा को अगर ले लिया है तो इसके ठीक विपरीत दक्षिण दिशा हो जाएगी और इनके संगत पूर्व और पश्चिम दो और दिशाएं हम निकाल सकते हैं और इन चार के अलावा दो और दिशाएं ऊर्ध्वाधर ऊपर और ऊर्ध्वाधर नीचे हम लेकर कुल छह दिशाओं के तहत किसी भी प्रश्न के लिए दिशा संबंधी उत्तर दे सकते हैं। क्षितिज स्थितियों में उत्तर दिशा में वहन होने वाली सीधी धारा के चुंबकीय क्षेत्र को ज्ञात करने के लिए हमने मैक्सवेल के सीधे हाथ के अंगूठा नियम का इस्तेमाल किया और अंगूठे को उत्तर दिशा में धारा के अनुरूप ले लिया है। तो चालक के चारों तरफ ये मुड़ी हुई अंगुलियां वर्तुल चुंबकीय क्षेत्र की दिशा बता रही है और ये चुंबकीय क्षेत्र इस क्षितिज चालक के ठीक ऊपर जो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा रखता है वो पश्चिम से पूर्व की तरफ प्राप्त हो गई है। इसी क्षितिज तार के ठीक नीचे चुंबकीय क्षेत्र की दिशा पूर्व से पश्चिम की तरफ है। वहीं इस क्षितिज तार के पूर्वी हिस्से में यहाँ अगर हम चुंबकीय क्षेत्र की दिशा देखें तो वो ऊर्ध्वाधर नीचे की दिशा में प्राप्त हो रही है और पश्चिम दिशा में यहाँ चुंबकीय क्षेत्र ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर हमें प्राप्त हो जाएगा। इस उदाहरण में हमसे पूछा गया है कि कोई ऋणात्मक आवेश अगर इस कागज तल के अभिलंब ऊपर की तरफ हमारी प्रेक्षक की दिशा की तरफ निकल रहा है तो इसके चारों तरफ ये चुंबकीय क्षेत्र की दिशाएं कैसी होगी इसे हमें बताना है। तो हमें मालूम है कि परंपरा अनुसार धारा है वो धनावेश की प्रवाह दिशा होती है और अगर ऋण आवेश इस काले तीर की दिशा में गतिमान है तो इसकी संगत धारा की दिशा विपरीत दिशाओं में ऊर्ध्वाधर नीचे की तरफ होगी। और ऐसी स्थिति में मैक्सवेल के सीधे हाथ के अंगूठा नियम के अनुसार अंगूठे को धारा की दिशा में ऊर्ध्वाधर नीचे की तरफ लें तो कागज के तल में बनने वाला चुंबकीय क्षेत्र सीधे हाथ की मुड़ी हुई अंगुलियों के अनुसार ये रूप रखेगा। अगर आवेश की इस ऊर्ध्वाधर गति के लिए ये शांत तीर उत्तर दिशा को इंगित करता हो तो हम कह सकते हैं कि इस गति के ठीक उत्तर दिशा में चुंबकीय क्षेत्र की दिशा नीले तीर के अनुसार पूर्व दिशा में होगी। वहीं इस ऊर्ध्वाधर गति के दक्षिण भाग में चुंबकीय क्षेत्र पश्चिम दिशा में होगा और इस ऊर्ध्वाधर गति के पूर्वी भाग में चुंबकीय क्षेत्र दक्षिण दिशा में होगा और पश्चिमी भाग में चुंबकीय क्षेत्र उत्तर दिशा में प्राप्त हो जाएगा। उम्मीद है ये खूबसूरत ज्ञानवर्धक लर्निंग वीडियो आपको चुंबकीय बल रेखाओं की अवधारणा, चुंबकीय Flux, Flux घनत्व और चुंबकीय पारगम्यता को समझाने में सफल रही होगी। और विद्युत धारा से बनने वाले चुंबकीय प्रभाव जो Oersted ने प्रयोग से पाए और मैक्सवेल के नियम, चाहे वो अंगूठा नियम हो या cork screw नियम हो, उसके बारे में समझ परीक्षा उपयोगी बन गई है। हमारी इसी सीनियर सेकेंडरी भौतिकी प्लेलिस्ट की दूसरी लर्निंग वीडियो भी परीक्षाओं में अंक सुधारने के लिहाज से बहुत उपयोगी हैं, जिन्हें आप अपने अध्ययन में तो इस्तेमाल कर ही सकते हैं, साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ भी साझा कर सकते हैं। अगर आपको हमारी ऑनलाइन डाउट क्लियरिंग क्लासेज और डेडिकेटेड एग्जाम सेंट्रिक नोट्स की आवश्यकता हो तो चैनल की नीचे बताई हुई यूट्यूब मेंबरशिप भी ज्वाइन बटन दबा के ज्वाइन करें। Happy learning, have nice time, thank you very much.